हेलो एवरीवन, आज डेट है 22 जनवरी और the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल आज हम डिस्कस करने वाले हैं। देखो, जो हमारा फर्स्ट आर्टिकल होगा वो अमेरिका की पॉलिटिक्स से रिलेटेड होगा। इस आर्टिकल को हम यहीं डिस्कस कर लेते हैं। अमेरिका के नए राष्ट्रपति, 46 नंबर के नए राष्ट्रपति मिस्टर जो बाइडेन, जो डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करते हैं, वो नए राष्ट्रपति इलेक्ट हुए हैं। 20 जनवरी को उन्होंने अपनी नई ओथ ले ली है और उन्होंने और उनके एडमिनिस्ट्रेशन ने अपना जो फर्स्ट डे वर्क था उसमें काम करना स्टार्ट कर दिया है। अपने पहले ही दिन जो मिस्टर जो बाइडेन हैं, उन्होंने उनसे पहले जो राष्ट्रपति रहे मिस्टर ट्रंप, उनकी बहुत सारी पॉलिसीज को चेंज कर दिया है। जैसे जब ट्रंप राष्ट्रपति थे तो उन्होंने पेरिस एग्रीमेंट, पेरिस क्लाइमेट जो एग्रीमेंट है, इसके अलावा डब्ल्यू एच ओ जैसा ऑर्गेनाइजेशन, इन सबसे अपने हाथ पीछे खींच लिए थे। इसके अलावा जो ईरान के साथ में जो न्यूक्लियर डील की थी उस समझौते से भी अपने हाथ पीछे खींच लिए थे। तो मिस्टर जो बाइडेन जो नए राष्ट्रपति बने हैं, उन्होंने उन सारे बात जो, जो भी पॉलिसी से मिस्टर ट्रंप ने हाथ पीछे खींचे थे, उन सारे रूल्स को दोबारा से लागू करने का, दोबारा से उन पर काम करने का मौका दिया है। और मिस्टर जो बाइडेन जो भी पॉलिसी जैसे क्लाइमेट चेंज से लेकर के एनवायरनमेंट और इसके अलावा इमिग्रेशन जो पॉलिसी है उस पर दोबारा से वर्क करने वाले हैं और जो वर्तमान की जो परिस्थितियां सर्कमस्टेंसेस चल रही हैं उसके अकॉर्डिंग वो हर पॉलिसी को रिन्यू करने वाले हैं। जो हमारा सेकंड आर्टिकल है वो देखो, व्हाट्सएप ने अपनी एक नई प्राइवेसी पॉलिसी लॉन्च की है और उन्होंने ये बोला है कि पहले अपनी जो डेडलाइन उन्होंने दी थी कि हर कंज्यूमर को, जो भी उसके यूजर्स हैं, उसको 8 फरवरी तक अपनी नई प्राइवेसी पॉलिसी पर एक्सेप्ट करना होगा। लेकिन जब उसका विरोध किया गया इंडिया में तो उन्होंने अपनी जो एक्सटेंड टर्म है उसको इंक्रीज कर दिया है 15 मई तक। प्रॉब्लम क्या है हम ये देख लेते हैं। देखो, जो व्हाट्सएप है वो एक इंडिपेंडेंट एप्लीकेशन के रूप में डेवलप हुआ था, लेकिन बाद में फेसबुक ने उसको अपने अंदर ऑन कर लिया। ऐसे ही फेसबुक ने इंस्टाग्राम जैसे ऐप को भी अपने अंडर कर लिया है। फेसबुक के जो एक एल्गोरिदम है, फेसबुक किस तरीके से काम करता है, फेसबुक अपने यूजर्स का जो भी टेस्ट होता है उसको देखता है और जैसे आपने आपने फेसबुक पर कुछ भी सर्च किया, उससे रिलेटेड कोई कोई भी पेज लाइक किया, तो फेसबुक आपके टेस्ट को देखता है और उसी टेस्ट के अकॉर्डिंग फिर वो आपको ऐड दिखाता है। तो अब फेसबुक क्या करने वाला है, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम का भी इसी तरीके से यूज करने वाला है। वहां से जो यूजर्स का डाटा है उसको यूज करने वाला है और उनके टेस्ट के अकॉर्डिंग फिर अपने यूजर्स को क्या दिखाएगा, यूजर्स को ऐड दिखाएगा। ठीक है, तो अपना रेवेन्यू जो कलेक्शन है उसको इंक्रीज करने वाला था फेसबुक इस तरीके से नई प्राइवेसी पॉलिसी के तहत। और इस प्राइवेसी पॉलिसी के तहत व्हाट्सएप का जो डाटा है वो शेयर किया जाएगा फेसबुक के साथ में। देखो, इंडिया में 459 मिलियन 459 बिलियन यूजर्स हैं व्हाट्सएप के।
यहाँ पे देखो 459 मिलियन यूजर्स हैं व्हाट्सएप के, लेकिन जैसे ही नई प्राइवेसी पॉलिसी लेकर के आए, इसके जो यूजर्स हैं वो अल्टरनेट दूसरे ऐप्स की तरफ जाने लगे, जैसे सिग्नल ऐप और टेलीग्राम ऐप की तरफ लोगों ने व्हाट्सएप को अनइंस्टॉल किया अपने एंड्रॉयड फ़ोन से और ये नए ऐप्स को इंस्टॉल करने लगी। जैसे ही नई प्राइवेसी पॉलिसी आई, प्ले स्टोर में, इंडिया में प्ले स्टोर में सिग्नल जो ऐप है वो फर्स्ट नंबर पर ट्रेंडिंग करने लग गया। तो इस सब चीज़ों को देख करके व्हाट्सएप ने अपनी प्राइवेसी पॉलिसी को पीछे हाथ खींच लिए। देखो हमारे इंडिया से रिलेशन में क्या चीज़ है, ये प्राइवेसी पॉलिसी हमारे इंडिया में क्यों शेयर किया जा रहा है? ऐसा यूरोपियन कंट्रीज में तो कर नहीं सकते ऐसे एप्लीकेशन, क्योंकि वहाँ पर GDPR general data protection rule है वहाँ पर, और उसके तहत यूरोपियन कंट्रीज में कोई भी ऐप उसके डाटा को दूसरे ऐप के साथ में शेयर नहीं कर सकता। अब हमारे इंडिया में ये प्रॉब्लम है। हमारे इंडिया में प्रॉब्लम क्या है, हमारे इंडिया में ऐसे लॉ ही नहीं है ताकि उनके लिए काम किया जा सके। तो हमारी जो मिनिस्ट्री आईटी जो मिनिस्ट्री है, ministry of electronics and IT, उन्होंने ये बोला है और व्हाट्सएप से ऐसे क्वेश्चन पूछे हैं कि आप इंडिया से ऐसा काम कैसे कर रहे हो, इंडिया के जो यूजर्स के डाटा है उनको आप कैसे यूज कर सकते हो। देखो 2017 में जो पुट्टुस्वामी केस आया था उसमें ये बोला गया था कि right to privacy is a fundamental right, और उसी से रिलेटेड श्री कृष्णा एक कमेटी बने थे। उस श्री कृष्णा कमेटी ने एक रिकमेंडेशन दी थी गवर्नमेंट को कि हमारे जो भी यूजर्स के जो डाटा है उनको सेव करना चाहिए। लेकिन 2019 में गवर्नमेंट एक लॉ, एक बिल प्रपोज करती है, उसमें श्री कृष्णा कमेटी की जो रिकमेंडेशन है उनको डाइल्यूट कर देती है गवर्नमेंट। और क्या करती है गवर्नमेंट ने ये बोला अपने बिल में कि जो इंपॉर्टेंट जो डाटा है ना सिर्फ उसी को सेव किया जाएगा, जो नॉर्मल डाटा है उसको सेव नहीं किया जाएगा। तो इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि कोई भी ऐप आकर के यहाँ पर हमारे जो प्राइवेसी जो डाटा है उनको शेयर करता है और उनका यूज करता है खुद को, खुद के बिजनेस को इंक्रीज करने के लिए। तो दूसरी तरफ में विकल्प के रूप में हमारी गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, हमारी गवर्नमेंट को करना चाहिए कि हमारे जो लॉ है वो बहुत ही स्ट्रिक्ट हो, बहुत ही स्ट्राइजेंट हो, लाइक यूरोपियन कंट्रीज, कि कोई भी जो ऐप है वो हमारे डाटा को यूज ना कर सके। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है, editorial discussion है, वो मर्सी जो पिटीशन होती है उससे रिलेटेड है। सबसे पहले हम कॉन्टेक्स्ट देख लेते हैं। देखो बलवंत सिंह राजोना, जिन्होंने पंजाब के पूर्व चीफ मिनिस्टर रहे हैं मिस्टर बेअंत सिंह, उनको असेशन मतलब उनकी हत्या कर दी थी। और इसी हत्या के चक्कर में 2007 में सीबीआई कोर्ट ने बलवंत सिंह राजोना को डेथ पेनल्टी दी थी, मतलब उनको जो मृत्युदंड की सजा उनको सुनाई थी। बाद में उनकी जो मर्सी पिटीशन है उसको फाइल किया गया था।
उनके लिए मर्सी पिटीशन फाइल की गई थी एसजीपीसी ने, शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने। 2014 में इन्होंने मर्सी पिटीशन फाइल की थी। 2019 में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने गवर्नमेंट, पंजाब गवर्नमेंट को ये बोला कि उनकी जो म, आ, मतलब डेथ पेनल्टी जो उनको देने वाले थे ना, उनको चेंज कर दो, मतलब उसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट में चेंज कर दो। ऐसा किसने बोला? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने। और ये क्यों बोला? उन्होंने बोला कि ह्यूमैनिटेरियन जेस्चर को ध्यान में रखते हुए, गुरु नानक देव की साढ़े पाँच सौवीं बर्थ एनिवर्सरी थी और उस समय में ह्यूमैनिटेरियन जेस्चर को ध्यान में रखते हुए जो उनकी डेथ सेंटेंस है उसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट में चेंज करने का आदेश दिया था मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने। अब इसमें प्रॉब्लम क्या हुई कि ये कर दिया गया कि उनको डेथ नहीं देनी है, उनको मतलब जेल जे, आजीवन कारावास की सजा में चेंज कर दो उनकी डेथ को। लेकिन इसका जो एक जो होता है, जो भी इसकी फाइल है वो उन्होंने राष्ट्रपति को सेंड नहीं की। और अब मिस्टर राजोना को 25 साल हो गए हैं जेल में, मतलब जेल काटते हुए उनकी जो सजा है वो 25 साल की हो चुकी है। तो सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है उसको लताड़ लगाई है कि आपकी देरी की वजह से, जो आपने देरी की है ना उसकी वजह से एक व्यक्ति को बाद में आप उसको बोल रहे हो कि आप उसको डेथ सेंटेंस देने वाले तो, लेकिन उसकी जो लाइफ है वो तो दोहरी, एक तरीके से उसने तो दोहरा दंड झेल लिया, पहले आजीवन कारावास झेल लिया और लास्ट में आप उसको मृत्युदंड भी दे रहे हो। तो देखो ये जो कैपिटल पनिशमेंट है, मतलब डेथ पेनल्टी है, इसके लिए काफ़ी दिनों से प्रॉब्लम चल रही थी, काफ़ी दिनों से डिबेट चल रहा है कि इसको रिमूव किया जाए कैपिटल पनिशमेंट को, जो डेथ पेनल्टी है उसको। अब इसको अबोलिश करने के लिए क्यों बात की जा रही है? जब भी किसी को डेथ पेनल्टी दी जाती है तो उस death pen abolishing capital punishment, इसको बात करने की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है कि डिले होता है। मान लो किसी को डेथ पेनल्टी देनी है, उसके बाद में वो अपनी मर्सी पिटीशन दायर करेगा। अब प्रेसिडेंट के पास में भी एक टाइम डिसीजन नहीं है कि इस टाइम में ही इतने टाइम है प्रेसिडेंट के पास में, उसको इसमें मर्सी पिटीशन पे काम करना है, इतने में अपना फैसला सुनाना है। अब वो वो जो बंदा है, मान लो उसको मृत्युदंड मिलने वाला था, लेकिन अब उसने मर्सी पिटीशन फाइल की और पिछले पंद्रह सालों से उसकी मर्सी पिटीशन चलती आ रही है, उस पर कोई फैसला नहीं आ पा रहा है, तो एक तरीके से वो तो दोहरा सज, दोहरी सजा भुगत रहा है। पहले वो आजीवन कारावास भुगतेगा, बाद में उसको मृत्युदंड दे दिया जाएगा। देखो राज्यसभा में पिछले कुछ समय में इसकी डिबेट भी चली थी, राज्यसभा में ऐसा एक बिल भी प्रपोज किया गया था कि कैपिटल पनिशमेंट को हमें अबोलिश करना है, लेकिन बाद में वॉइस वोट के थ्रू इसको रिजेक्ट करवा दिया।
हमारे बाद में ministry of state for home affairs Kiren Rijiju ने बोला कि अभी हमारे इंडिया में डेथ पेनल्टी को अबोलिश नहीं किया जाएगा। लेकिन 2015 में जो लॉ कमीशन ऑफ इंडिया है उसने अपनी रिपोर्ट में ये बोला कि स्टेट्स में, हमारे यहाँ के स्टेट्स और यूटीज से इस बारे में बात की जानी चाहिए कि डेथ पेनल्टी को हटाया जाना चाहिए या नहीं हटाया जाना चाहिए। फिर जाकर के 2018 में 14 स्टेट्स ने ये बोला था कि हाँ हम साथ हैं, हम इसको हटाने में आपके साथ हैं, लेकिन 12 स्टेट्स ने रिजेक्ट कर दिया था इस प्रपोजल को। लेकिन कर्नाटका और त्रिपुरा ने ये बोला था कि वो साथ हैं इस चीज़ में, वो चाहते हैं। देखो 14 स्टेट्स ने तो रेस्पॉन्ड बाद में दिया था, 12 स्टेट्स ने प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया था और कर्नाटका और त्रिपुरा ने मतलब हाँ भर दी थी, वो सहमति दिखाते थे कि हाँ कैपिटल पनिशमेंट को अबोलिश किया जा सकता है। ठीक है, अब यहाँ पर हम कुछ डाटा देखेंगे। देखो इंडिया उन छप्पन देशों में से है जहां पर अभी भी डेथ पेनल्टी चलती आ रही है, जबकि 142 देश ऐसे हैं जिनमें लॉ के द्वारा या प्रैक्टिस से उन्होंने डेथ पेनल्टी को हटा दिया है, अबोलिश कर दिया है। 2019 में क्या हुआ था, श्रीलंकन गवर्नमेंट, देखो श्रीलंका गवर्नमेंट पिछले चार दशकों से अपने यहाँ पर डेथ पेनल्टी को फॉलो नहीं कर रही है, उन्होंने अबोलिश कर दिया था। लेकिन 2019 में वहाँ के प्रेसिडेंट मिस्टर मैत्रीपाल सिरिसेना ने ऑर्डर दिए चार ड्रग ऑफेंडर्स को और बोला कि इनको एग्जीक्यूट कर दो। उन्होंने ये आदेश इसलिए दिए कि जो भी हमारे यहाँ पर ड्रग की डिलीवरी करते हैं, ड्रग्स की जो डीलरिंग करते हैं, उनमें खौफ पैदा होगा और वो लोग ये काम करना बंद कर देंगे। इसके अलावा जो लोग इसको यूज़ करते हैं ड्रग्स को, उन एडिक्शन में भी ये क्या आएगी, कमी आएगी। एमनेस्टी इंटरनेशनल की एक रिपोर्ट आई है, उसमें ये बोला है कि चाइना में तो हर साल बहुत सारे लोगों को एग्जीक्यूट किया जाता है और पता भी नहीं चलता है कि किस कारण से उनको एग्जीक्यूट किया गया है। चाइना की अगर बात करें तो उइगुर वाला जो रीजन है ना, वहाँ पर इतना एट्रोसिटीज होते हैं, लेकिन उसकी जो न्यूज़ है वो बाहर निकलकर ही सामने नहीं आती है। चाइना की देखो कोई भी जो न्यूज़ है वो जल्दी से बाहर का कोई मीडिया रिपोर्टर तो वहाँ जा ही नहीं सकता, एंट्री ही नहीं कर सकता। उनकी इंटरनल जो सोर्सेज होते हैं वो जो चाहते हैं ना वो न्यूज़ उनके बाहर लीक होती है। और अगर चाइना नहीं चाहता कि ये न्यूज़ बाहर लीक हो तो उनकी न्यूज़ बाहर निकल करके नहीं आती है। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल ने ये बात मानी थी कि चाइना में हर साल बहुत सारे लोगों को एग्जीक्यूट किया जाता है। देखो 2018 में अगर बात करें तो ईरान में दो सौ तिरपन लोगों को एग्जीक्यूट किया गया था, सऊदी अरेबिया में 149 को। लेकिन 2017 की तुलना में 2018 में जिन लोगों को एग्जीक्यूट किया गया उनकी संख्या में कमी आई थी। 2017 में नौ सौ तिरानवे लोगों को और 2018 में 690 लोगों को किया गया था एग्जीक्यूट। अब देखो सेटिंग ए टाइम फ्रेम, इस ये जो कैपिटल पनिशमेंट है इसके लिए एक बात बोली गई है कि इसका एक टाइम फ्रेम मतलब डिसाइड होना चाहिए कि इतने टाइम में आप मर्सी पिटिशन पे अपना रूल दोगे, अपना जो ऑर्डर है वो पास करोगे, ताकि जो बंदा है उसको कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। अगर किसी को डेथ पेनल्टी मिली हुई है और वो मर्सी पिटिशन के लिए अप्लाई करता है, इस समय में वो बंदा जो है जिसको भी डेथ पेनल्टी मिली हुई है वो बिल्कुल अकेले में अपना समय गुजारता है। इसकी वजह से उसको बहुत सारी मानसिक परेशानियां होने लग जाती हैं, साइकोलॉजिकल ट्रॉमा को, को फेस करता है। और जो अगर उसको डेथ पेनल्टी मिलने में बहुत डेथ पेनल्टी मिलने में देर हो रही है, मर्सी पिटिशन का भी रिजल्ट नहीं आ पा रहा है, तो उसका जो जो अपराध उसने किया था उसकी जो ड्यूरेशन है ना, उसकी सजा की, पनिशमेंट की, वो बहुत लंबी हो जाती है और एक तरीके से वो डबल डबल पनिशमेंट को फॉलो करता है। इंडिया में जो 2019 है उसमें 102 लोगों को डेथ सेंटेंस दी गई थी और 378 लोग अभी भी ऐसे हैं जो डेथ सेंटेंस के लिए वेट कर रहे हैं, मतलब उनको डेथ सेंटेंस मिलने वाली है। लगभग जिस व्यक्ति को भी डेथ सेंटेंस दी जाती है, जैसे किसी को मृत्युदंड दिया गया, डेथ पेनल्टी दी जाने वाली है, तो उसका जो एक तरीके से उसकी जो पनिशमेंट का ड्यूरेशन हो जाता है ना, वो कई लोग तो ऐसे होते हैं लगभग 25 साल तक अपना जो समय है वो जेल में गुजार देते हैं। तो इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि डेथ पेनल्टी के लिए एक टाइम फ्रेम डिसाइड होना चाहिए। अगर आप किसी को डेथ देने वाले हो, डेथ पेनल्टी देने वाले हो, तो जल्दी से जल्दी उसके ऊपर फैसला किया जाना चाहिए। अब देखो हम देख लेते हैं, बहुत समय से कैपिटल पनिशमेंट को अबोलिश करने की बात की जा रही है, उसके पक्ष में और विपक्ष में क्या-क्या मुद्दे हैं उन सबको हम देखने वाले हैं। देखो जब भी कैपिटल पनिशमेंट की बात आए, आपको Bachan Singh versus state of Punjab, ये जो मतलब सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर पास किया था, इसके बारे में आपको ध्यान होना चाहिए। इसमें सुप्रीम कोर्ट में एक रिट फाइल गई थी, एक पिटीशन फाइल की गई थी कि अगर आप कैपिटल पनिशमेंट देते हो तो आर्टिकल 19 को आप अबोलिश करते हो। इसके अलावा इसमें यह भी बोला गया था कि इंडिया स्टॉकहोम डिक्लेरेशन की एक पार्टी है जो उन्नीस सौ सत्तानवे में उसने अपने यहाँ पर 1977 में अपने यहाँ साइन किया था, इसके अकॉर्डिंग इंडिया को डेथ सेंटेंस को अबोलिश करना चाहिए। देखो इस आर्टिकल में ये जो ऑर्डर पास हुआ था, सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया था, उसमें ये बोला गया था, सुप्रीम कोर्ट ने इन सारी बातों को अबोलिश कर दिया, हटा दिया। उसने बोला कि डेथ सेंटेंस को अभी हम अबोलिश नहीं कर सकते, सिर्फ एक बात बोल सकते हैं कि रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में आपको क्या दिया जाएगा, रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में जो डेथ पेनल्टी है वो डिक्लेयर की जाएगी। अब देखो कैपिटल पनिशमेंट के कुछ पक्ष में भी बात बोली जाती है और कुछ विपक्ष में भी बात बोली जाती है। सबसे पहले तो हम पक्ष की बात कर लेते हैं कि कैपिटल पनिशमेंट के पक्ष में क्या-क्या बात है।
देखो, बहुत सारे क्राइम ऐसे होते हैं जो बहुत ही हीनियस होते हैं, उनमें समाज के द्वारा भी, सोसाइटी भी ये मांग करती है। जैसे 2012 का अगर हम देखें, 2012 का जो निर्भया कांड हुआ था, उसमें सोसाइटी भी ये मांग कर रही थी कि जो भी उसमें अपराधी हैं उन सबको डेथ सेंटेंस दी जानी चाहिए। इसके अलावा अगर हम 2008 का मुंबई अटैक देखें, 26/11 जिस अटैक को माना जाता है, उस अटैक में भी कसाब के लिए ये माना गया था कि मृत्युदंड दिया जाना चाहिए। तो इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि अगर मृत्युदंड दिया जाता है तो उसी तरीके के अपराध करने वाले लोगों में एक भय पैदा होता है और उस भय की वजह से जो कई लोग वो सेम अपराध करने वाले थे उनमें डर की वजह से वो लोग ऐसा नहीं करते हैं। हमारे आज़ादी को लगभग 70 साल हो गए और 70 साल के बाद में भी हमारे इंडिया में ऐसे हीनियस क्राइम होते हैं, जैसे रेप होते हैं, वीमेंस के खिलाफ बहुत सारे अटैक होते हैं, उन सब के लिए भी मांग की जाती है कि क्या किया जाए, कैपिटल पनिशमेंट दिया जाए। इसके अलावा ये बोला गया है कि मान लो कोई क्रिमिनल है और उसने बहुत ही हीनियस क्राइम किया है, अगर उसको आप जी आ, मतलब जीवन भर का आप उसको उम्र कैद उसने आपने उसको दे दी, तो एक तरीके से का, उसने कानून को काटा, मतलब कानून का जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन से उनको तोड़ा और फिर कानून ही उसको मतलब एक तरीके से जो गवर्नमेंट है उसको ही उसको पालना पोसना पड़ रहा है। तो ये भी गलत बात सामने आती है। तो कैपिटल पनिशमेंट अगर उसको दिया जाता है तो इन सब चीज़ों से उसने जो गलत किया उसको पनिशमेंट उसका मिल जाता है। अब इसके कुछ विपक्ष में भी इसके बात है, कैपिटल पनिशमेंट के विपक्ष में, अगेंस्ट में जो आर्ग्यूमेंट है उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। देखो, सबसे पहले तो ये बोला जाता है कि अगर आप कैपिटल पनिशमेंट किसी को देते हो तो आर्टिकल 21 को आप तोड़ते हो। आर्टिकल 21 का अर्थ है राइट टू लाइफ, और आप किसी की राइट टू लाइफ छीनते हो, वो उसका फंडामेंटल राइट है। इसके अलावा जो हमारे इंटरनेशनल लॉ है उनको भी हम ब्रीच करते हैं। दूसरा ये बोला गया है कि देखो, कैपिटल पनिशमेंट को अबोलिश कर देना चाहिए, ये पक्ष में बात दी जाती है। क्यों कर देना चाहिए? क्योंकि बहुत सारे विश्व के बहुत सारे देशों ने अबोलिश किया है, लेकिन ऐसा नहीं है। हमारी इंडिया की जो सोसाइटी है, हमारे यहाँ का जो पैटर्न है वो अलग है, हमारे यहाँ के लॉ एंड ऑर्डर वो अलग है। तो और देश अगर उसको अबोलिश कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि हमें भी अबोलिश कर देना चाहिए। दूसरा इसमें बोला जाता है कि रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में, रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में सुप्रीम कोर्ट क्या देगा? डेथ पेनल्टी देगा। अब देखो, कौन सा केस रेयरेस्ट ऑफ रेयर है, मतलब ऐसा कौन सा क्राइम है जो बहुत ज़्यादा हीनियस है, ये कौन डिसाइड करेगा? ये तो जुडिशरी में जो जज है वो डिसाइड करेंगे। तो हो सकता है कि एक जो केस है एक जज के लिए रेयरेस्ट ऑफ रेयर हो और एक जज के लिए रेयरेस्ट ऑफ रेयर नहीं हो, तो ये कैसे डिसाइड होगा कि ये case rarest of rare case है?
तो ये कैपिटल पनिशमेंट के अगेंस्ट में अगेंस्ट में कुछ आर्ग्यूमेंट्स दिए गए हैं। देखो अब अब हम यहाँ पर दो तीन ऐसे देखेंगे, दो तीन ऐसे जस्टिस देखेंगे कि बाद में बाद में आप उसमें सुप्रीम कोर्ट ने, जैसे पहले उनको डेथ पेनल्टी दी गई थी लेकिन बाद में उनकी डेथ पेनल्टी को ख़त्म कर दिया गया। जैसे Digambar Vaishnav versus state of Chhattisgarh, इसमें दो व्यक्तियों को पहले डेथ पेनल्टी दी गई थी लेकिन बाद में अब सुप्रीम कोर्ट ने उनको बरी कर दिया है और बोला है कि उनको डेथ पेनल्टी नहीं दी जाएगी। इसके अलावा एक केस और है, उस केस में भी Ankush Maruti Shinde versus state of Maharashtra, इसमें भी जो नोमेडिक जो लोग हैं, छह लोग, उनको डेथ पेनल्टी दी गई थी लेकिन बाद में ये माना गया, सुप्रीम कोर्ट ने 2009 में खुद ने फैसला दिया था कि उनको डेथ पेनल्टी दी जानी चाहिए, लेकिन बाद में जब रिव्यू पिटिशन फाइल की गई सुप्रीम कोर्ट में तो अब उनको बरी कर दिया गया है कि वो तो इस चीज़ में थे ही नहीं, इस केस में उनका कोई हाथ नहीं है। नेक्स्ट है Khushwinder Singh versus state of Punjab. इस आर्टिकल में ये जो केस है इसमें सुप्रीम कोर्ट ने माना है कि ये रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस है और इसमें डेथ पेनल्टी दी जानी चाहिए। तो देखो ये जो मारा versus of Maharashtra versus state of Maharashtra जो केस था उसमें सुप्रीम कोर्ट ने पहले खुद ने फैसला दिया कि ये डेथ पेनल्टी दी जानी चाहिए इन सिक्स नोमेडिक लोगों को, क्योंकि उन्हें बहुत सारे लोगों को मारा था, रेप किया था महिलाओं के साथ में, तो उनको दी जानी चाहिए। लेकिन 2009 के खुद के फैसले को ओवरटर्न कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने। तो एक अगेंस्ट में ये भी दिया जाता है कैपिटल पनिशमेंट के अगेंस्ट में कि देखो मान लो कानून का काम है समाज को सुधारना, ठीक है, लेकिन आपने मान लो किसी को कैपिटल पनिशमेंट मतलब डेथ पेनल्टी डिक्लेयर कर दी और उसको आपने एग्जीक्यूट भी कर दिया, अब बाद में आपके सामने सामने प्रूफ आते हैं कि वो तो उसमें शामिल ही नहीं था, तो आप उस व्यक्ति को जिंदा कैसे करोगे जिसको आपने फांसी की सजा दे दी, उसको आप जिंदा कैसे कर, करोगे? तो ये उसके अगेंस्ट में है कि कैपिटल पनिशमेंट एक एक कोई परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है कि आप जो क्राइम्स हैं उनको कम करने के लिए कैपिटल पनिशमेंट दे दोगे। और ऐसी कोई अभी तक कोई रिपोर्ट सामने नहीं आई है कैपिटल पनिशमेंट देने से जो क्राइम है उनकी संख्या कम होने लग गई है, बल्कि कैपिटल पनिशमेंट देने से जो लोगों में जो भय है वो कम होता जा रहा है। क्यों कम होता जा रहा है? क्योंकि लोगों को ये लगता है कि जो एक टाइम ड्यूरेशन जो होती है ना वो बहुत लंबी खिंच जाता है डेथ पेनल्टी में, और बाद में मर्सी पिटिशन से भी बहुत सारे लोगों को फ़ायदा मिलता है, तो लोगों में जो कैपिटल पनिशमेंट का जो भय है वो भी ख़त्म होता जा रहा है। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था, कई इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को हमने डिस्कस किया। Okay, thank you.